हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है एस Sol Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज के इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं और उन सभी के पास में political science का विषय है और वो बीए प्रोग्राम कोर्स के स्टूडेंट्स हैं। उन सभी के पास में अपने एग्ज़ाम्स के बहुत ही कम दिन बचे हैं और वो अपने एग्ज़ाम के question paper को देखना चाहते हैं कि किस तरीके का उनके पेपर में question paper आता है। तो आज की वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। आज हम आप सभी के पेपर टाइटल की बात करें तो administration and public policy concept and theory, इस सब्जेक्ट के question paper की बात करेंगे। ये दिल्ली यूनिवर्सिटी की ओर से रिलीज़ किया गया ऑफिशियल पेपर है, इसमें आप देख सकते हो दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो भी ऑफिशियल पेपर होगा उसकी कुछ खास पहचान होती है। सबसे पहले इसमें आपको टॉप पे यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर लिखने को आएगा, यहाँ पर आपका सीरियल नंबर question paper का जो भी होगा वो लिखा होगा, और यहाँ पर आप सभी के लिए जो आपका यूनिक पेपर कोड, जैसा कि आप इसे मैच भी कर सकते हो, ये लिखा होता है। कितने घंटे का पेपर है सबसे पहले आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, कितने मार्क्स का पेपर है आपको ये देखने को मिलेगा। सबसे बड़ी बात, आप सभी को कितने क्वेश्चन करने हैं यहाँ पर ये मेंशन होता है। जैसे किसी किसी क्वेश्चन में आपको question paper में चार ही क्वेश्चंस करने होते हैं, किसी किसी में पांच करने होते हैं। तो यहाँ पर आप देख लें, पांच क्वेश्चन तो आपको तब करने होंगे जब आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो आठ या दस मिलेंगे। यहाँ पर अगर छः मिलते हैं तो आपको कोई भी चार करने होते हैं। जैसे यहाँ पर आप किसी भी लैंग्वेज का उपयोग कर सकते हो, या तो इंग्लिश भाषा या हिंदी भाषा, लेकिन सभी जो क्वेश्चन के आंसर देंगे वो किसी एक ही भाषा में आपको देना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। यहाँ पर आपको मैं सबसे पहली बात तो ये बता दूं, यहाँ पर हम question paper को देख रहे हैं कि question paper क्या-क्या पेपर में आता है, क्योंकि इसकी हमने डिटेल वीडियो आप लोगों के लिए ऑलरेडी बना दी है। अगर आप लोगों को पर टॉपिक के हिसाब से समझना है, जैसे इसमें हर एक क्वेश्चन आप सोचोगे कि पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया जाए तो वो संभव नहीं है। यहाँ पर हम सिर्फ ये देखेंगे कि कैसे कौन-कौन से क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में आते हैं और हमें किस तरीके के क्वेश्चन करके जाने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें से भी कौन-कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट हो सकते हैं, उन क्वेश्चनों को भी हम देखकर चलेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर शो हो रहा है। यहाँ पर आपको बताना है कि भाई लोक प्रशासन क्या है। इंग्लिश में बात करें तो व्हाट इज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। सबसे पहले आपको ये पढ़ना है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन क्या है। आपको ये एक्सप्लेन करना है लोक प्रशासन हम किसको कहते हैं, क्या बातें लोक प्रशासन को खास बनाती है, या लोक प्रशासन एक विषय के रूप में हम क्यों पढ़ते हैं। ये पहले क्वेश्चन में आप सभी को ऐसे देखने को मिल सकता है। जो भी आपके अपकमिंग पेपर होंगे, या तो सिंपली आपसे पूछा जाएगा लोक प्रशासन क्या है, लोक प्रशासन हमारे लिए उपयोगी क्यों है, लोक प्रशासन किस प्रकार से एक विषय के रूप में बन पाया है। इसके साथ साथ आपसे दूसरा क्वेश्चन भी एक ही क्वेश्चन में पूछा जाएगा, जैसा कि इसमें पूछा गया है कि सार्वजनिक और निजी प्रशासन के बीच प्रमुख अंतर को बताइए। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में बार-बार पूछा जाता है।
तो आपको याद रखना है कि भाई सार्वजनिक और निजी प्रशासन के बीच में कुछ अंतर होता है। सार्वजनिक प्रशासन ऐसा प्रशासन होता है जो समाज के प्रत्येक तबके के लिए, सबके लिए होता है। लेकिन निजी प्रशासन हम देखेंगे तो निजी प्रशासन अलग-अलग है, इसे हम संस्थाओं के रूप में देख सकते हैं। निजी प्रशासन को हम किस रूप में देख सकते हैं? संस्थाओं के रूप में हम देख सकते हैं। वहीं लोक प्रशासन की जब हम बात करते हैं और उसमें जब सार्वजनिक प्रशासन की बात होती है तो ये एक्चुअल में अगर हम देखें ये लोगों के लिए या लोग के लिए ही सार्वजनिक प्रशासन होता है। लेकिन दोनों में कुछ वेरियस, कुछ डिफरेंस भी होते हैं जिसके बारे में मैं चर्चा एक वीडियो में पहले से ही कर चुका हूँ। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वो सारी वीडियो देख सकते हो आप, जिसमें मैंने आप सभी को इसमें एक तो क्या-क्या अंतर है आपका ये भी समझा है और दोनों के बीच में क्या-क्या समानता है हमने इसको भी डिस्कस किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर शो हो चुका है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है। इस वाले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि आपको बताना है लोक प्रशासन के पारिस्थितिक उपागम के कौन-कौन से तत्व हैं। पारिस्थितिक उपागम के तत्वों का मतलब है ऐसी कौन-कौन सी बातें हैं जो लोक प्रशासन को एक अच्छा विषय बनाता है या फिर किन-किन बातों के ऊपर लोक प्रशासन जो है वो निर्भर करता है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको आपके एग्जाम में बार-बार ही देखने को मिल सकता है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें से तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप लोगों को एग्जाम में 100% किसी भी ईयर का question paper देखोगे आपको देखने को मिलेगा। इसमें सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन था ये, ये क्वेश्चन बार-बार आपको किसी भी पेपर में देखने को मिल सकता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है। इसमें आपसे पूछा गया है कि मानव संबंध सिद्धांत के संदर्भ में उन सामाजिक कौशल को समझाइए जिनके द्वारा प्रबंधन कर्मचारी ये विश्वास दिलाता है कि वह संगठन का एक महत्वपूर्ण अंग है। तो हम जब हम लोक प्रशासन की बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं, लोक प्रशासन की बात करते हैं, तो ये हमें ये चीज़ को दर्शाने की कोशिश करता है कि किस प्रकार से मानव अगर एक संगठित होकर कार्य करे तो उसका कार्य इंडिविजुअल किए हुए कार्य से बेहतर बनता है। दूसरी बात, जब कोई एक संस्था पूरी तरीके से कार्य कर रही होती है, जब कार्यों का सबका विभाजन होता है और उसके अंदर हम देखते हैं कि किसी एक की कमी की वजह से कार्य प्रभावित होता है, वो कार्य जिस ढंग से जिस रूप से पहले हो रहा था उस रूप से अगर अब नहीं हो पाता, तो हम देखते हैं कि उसमें जो प्रबंधन कर्मचारी है या प्रबंधन कर्मचारी को ऐसा विश्वास इस बात से दिल, दिलाता है कि वह सभी के सभी क्या है, उस संगठन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, क्योंकि एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति का कार्य नहीं कर सकता। वैसे ही लोक प्रशासन में क्या होता है, सत्ता हम देखते हैं कि लोगों के बीच में बटी होती है और लोक प्रशासन में या लोक प्रशासन पढ़ते समय हमें ये इम्पोर्टेंट रहता है हमारा कि हर एक प्रबंधन या कोई भी कार्य जब हम करते हैं तो उसके अंदर कर्मचारियों को ये इम्पोर्टेंट होता है कि उनको उनकी जिम्मेदारियों का अभाव ना रहे, उनको अपनी जिम्मेदारी पूरी तरीके से पता हो, ताकि एक सहयोगात्मक संगठन रूप से कार्य निपुण किया जा सके, कंप्लीट किया जा सके। फोर्थ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है, इसमें ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके पेपर में बार बार आपको देखने को मिलेगा। इसमें क्वेश्चन पूछा गया है, लोक प्रशासन में हर्बर्ट साइमन के तार्किक निर्णय के निर्माण उपागम को बताइए। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है, ये क्वेश्चन एज इट इज हमने समझा रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें आपसे पूछा गया है विकास प्रशासन के विभिन्न तत्वों को बताइए। जैसे लोक प्रशासन होता है तो लोक प्रशासन में कई विभाग होते हैं, उसमें से एक विकास प्रशासन है जो जनता की हमेशा उन्नति के, प्रगति के लिए कार्य करता है। तो उसके लिए कौन-कौन से तत्व जो है इंपॉर्टेंट होते हैं, उसमें जैसे संगठन होगा, उसके अंदर लोगों के निर्णय क्षमता होगी, उसके अंदर लोगों का व्यवहार होगा, उसमें विपक्ष की भूमिका होगी। तो ये सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर विकास प्रशासन में आती है, जो उसकी क्रिटिसिज्म कमियों को भी दर्शाए, जो उसके होने वाले बेहतर परिणामों का भी अवलोकन करे, जो उसके तार्किक विकास को भी दर्शाने का कोशिश करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बार बार पेपर में आपसे पूछा जाता है। लोक नीति से आप क्या समझते हैं, तो ये बहुत बार पेपर में पूछा जाता है, आप किसी भी पेपर में देखोगे आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। लोक नीति से आप क्या समझते हैं, लोक नीति निर्माण में कार्यपालिका की क्या भूमिका है। आप सभी को पता है जिन भी देशों में लोकतंत्र होता है वहां पर शासन के तीन अंग होते हैं, एक कार्यपालिका, एक होती है आपकी विधायिका, एक होती है आपकी न्यायपालिका। न्यायपालिका। अगर आप इसमें देखोगे जो शासन के तीन अंग है, पहला अंग, दूसरा अंग, तीसरा अंग, किसी को भी आप आगे पीछे लिख सकते हो, बस तीन अंग याद रखिए। जैसे विधायिका कानून बनाएगी तो कार्यपालिका क्या करेगी, उस कानून को लागू करेगी, और न्यायपालिका ये चेक करती है कि जो बनाया गया कानून है वो जनता के जनता के हित में है भी या नहीं है। अगर वो जनता के हित में नहीं होता तो क्या किया जाता है, उस कानून को न्यायपालिका द्वारा निरस्त कर दिया जाता है। तो यहाँ पर हम इस चीज़ को इम्पॉर्टेंटली समझने का प्रयास करेंगे कि लोक नीति जब भी निर्माण की जाती है तो लोक नीति निर्माण करते समय जनता की एक तो महत्वपूर्ण भूमिका होती है और वहाँ पर हमारे जो भी जनता के द्वारा चुने गए व्यक्ति हैं उनकी भी भूमिका होती है। कार्यपालिका पूरी तरीके से एक प्रबंधन की तरह कार्य करती है और कार्यपालिका में ब्यूरोक्रेसी किसी भी कंट्री के अंदर उस देश के प्रशासन का एक प्रमुख अंग बन जाती है। तो इसमें हम जब लोक शासन की बात करते हैं तो उसमें ब्यूरोक्रेसी का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। जिस देश की ब्यूरोक्रेसी जितनी ज़्यादा स्ट्रांग होती है उसमें जितने ज़्यादा पढ़े लिखे होते हैं, जितना अधिक कानून या और चीज़ों का ज्ञान होता है उन लोगों को, तो वो शासन में अपनी एक मुख्य भूमिका निभा पाते हैं। अपने।
लोक प्रशासन के अंदर जब भी हम पढ़ेंगे तो कार्यपालिका की भी एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसको लेकर हम एक अलग से भी क्वेश्चन बनाते हैं। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में ये भी बार बार पूछा जाता है। तीन क्वेश्चन ऐसे थे जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्वेश्चन नंबर फोर है और क्वेश्चन नंबर वन है। आप किसी भी ईयर का question paper देखोगे तो आपको ये तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी और आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करेंगे। अगर आप लोग हमारे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। स्क्रीन पर ये नंबर शो हो रहा है। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ वेरियस लिंक दिए गए, जिसमें आप हमसे टेलीग्राम पे जुड़ना चाहें तो टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। लगभग हज़ार लोग उस पर हमसे जुड़ चुके हैं। और बाकी आप इंस्टाग्राम पे भी आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बाकी मिलते हैं हम आप सभी से अपनी अगली वीडियो में।